हेलो व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रोशन। आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं लौकी का बहुत ही हेल्दी और टेस्टी नाश्ता बनाने की रेसिपी। इसे कम ऑयल में बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी बनता है और जिनको कद्दू पसंद नहीं है वो बिल्कुल ही खाना पसंद करेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने हाफ़ कप बेसन लिया है, इसको हमने छान लिया है। इस, इसमें हम डाल रहे हैं एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, एक चौथाई टीस्पून जीरा और एक चौथाई टीस्पून जीरा और काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई teaspoon red chilli powder, half teaspoon इसमें हम नमक मिला रहे हैं। तो इस तरह से सबसे पहले मिक्स कर लेते हैं। एक कप हमने पानी लिया है और थोड़ा-थोड़ा डालते हुए अच्छी तरह से पतला सा घोल इसका तैयार करेंगे। आप हाथ से भी इसको कर सकते हैं या चम्मच से भी कर सकते हैं। इस तरीके से इसमें गुठली बिल्कुल नहीं होना चाहिए। अगर एक बार में पानी डाल देंगे तो फिर गुठली बनने का चांस हो जाता है। तो इस तरह से हमने थोड़ा-थोड़ा इसमें पानी मिलाते जा रहे हैं। पूरा पानी इसमें वन एंड हाफ कप इसमें हम डाल रहे हैं। तो इस तरह से ये पतला घोल तैयार हो चुका है। थोड़ा सा आप ज़्यादा भी पानी डाल सकते हैं, लेकिन कम ना डालें। तो ये बिल्कुल बनाने के लिए रेडी है। तो इधर हमने लौकी लिया है, इसको सबसे पहले हम छील लेते हैं। इसकी और हमने सब्जी भी बनाई हुई थी और बचा हुआ का नाश्ता हम बना रहे हैं। और गर्मी का टाइम है, लौकी बहुत जल्दी सूख भी जाता है। तो इस तरह से हम नाश्ता बनाकर इसको यूज कर लेंगे, ये ख़राब भी नहीं होगा। सबसे पहले इसको हम धो लेते हैं और धोने के बाद इसको हम ग्रेट करेंगे हाफ कट करके। तो इस तरह से देख रहे हैं कितना अच्छा है ये। इसमें ज़्यादा बीज नहीं है, बिल्कुल थोड़ा बहुत है। तो ज़्यादा बीज वाला ना लें नाश्ता बनाने के लिए। तो इस तरह से हम ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। पंद्रह मिनट में ये हमारा नाश्ता बनकर रेडी हो जाएगा और बहुत ही टेस्टी बनता है और हेल्दी भी होता है। वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छा है। तो इस तरह से सभी को हमने ग्रेट कर लिया है और ये बिल्कुल बहुत अच्छा फ्रेश हो चुका है। इधर हमने दो टेबल स्पून ऑयल को गरम कर लिया है और इसी में डाल करके सॉफ्ट होने तक हम भूनेंगे। तो इसमें अगर आपको कम नमक लग रहा हो तो आप डाल सकते हैं, क्योंकि बेसन में हमने नमक मिलाया हुआ है तो नमक डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से सॉफ्ट होने तक इसको हम पका रहे हैं। थोड़ा सा ढक देते हैं और बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे। सॉफ्ट हो चुका है, देख पा रहे होंगे ये श्रिंक सा हो गया है। तो इसमें हम अब डाल देते हैं बेसन के घोल को इस तरह से चलाते हुए और थोड़ा-थोड़ा करके डालते हुए इसको हम चला रहे हैं। फ्लेम को अभी हमने कम किया हुआ है और इसमें डालने के बाद थोड़ा सा बढ़ा देंगे और रेगुलर चलाना है, वरना फिर गुठली बन जाएगा और चिपकने जैसा हो जाता है तो फिर जलने लगेगा। इस तरह से चलाते हुए इसको बहुत ही अच्छा इसको पकाएंगे और ये देख पा रहे होंगे उबाल आ चुका है और ये थिक होने लगा है। जैसे जैसे इसको चलाते जाएंगे वैसे ये थिक होता जाएगा और इसको रेगुलर ही चलाना है, वरना फिर ये चिपक जाएगा, जलने लगेगा। तो ये थिक बैटर इस तरह से चलाते हुए करेंगे। थोड़ा सा और हम थिक इसको कर लेते हैं। काफ़ी अच्छा गाढ़ा ये हो चुका है।
तो इस तरह से देख पा रहे होंगे बहुत ही अच्छा हमारा ये बैटर बन चुका है, ये थिक सा हो गया है। इधर हम एक प्लेट में ऑयल लगा लेते हैं और इसी में हमको ये जमाना है, ट्रांसफ़र करना है। तो इस तरीके से पलट लेते हैं, इसमें चिपकेगा नहीं और इसको हम 10 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। पंखे के हवा में ये ठंडा हो जाएगा। तो इस तरह से हमने इसको पलट लिया है और इस तरह से फैला लेते हैं और पंखा स्टार्ट कर देते हैं और इसको छोड़ देते हैं 10 मिनट के लिए। और गर्मी है तो ज़्यादा जल्दी ये ठंडा भी नहीं होता है, तो थोड़ा टाइम भी लगता है। और ये ठंडा सा हो गया है, देख पा रहे होंगे ये सेट हो गया है। चाकू से कट करेंगे और आप जिस तरह से ये काटना चाहें उस तरह से आप काट सकते हैं। तो इस तरह से हम इसमें कट लगा रहे हैं थोड़ी थोड़ी दूर पे। ये बर्फ़ी का शेप की तरह हम इसको काट रहे हैं। इस तरह से हमने काट लिया है और हाथ से या चाकू से आप इस तरह से निकाल सकते हैं। उधर हमने तवा गरम कर लिया है, कम ऑयल में बना रहे हैं इस वजह से इसके ऊपर ऑयल हम थोड़ा थोड़ा लगा लेते हैं और ये बारी बारी से डाल देते हैं तवे पर जितना एक बार में आ सके। तो इस तरह से देख पा रहे होंगे हम सभी को डाल दे रहे हैं और एक तरफ से जब सिक जाएगा दूसरी तरफ इसको पलटेंगे। फ्लेम को मीडियम रखें, थोड़ा सा कम रखें क्योंकि तवा गरम है तो जल भी सकता है। तो इस तरह से देख पा रहे होंगे एक तरफ से ये सिक चुका है और इसको हम पलट लिए हैं, दूसरी तरफ से भी सेक लेते हैं। सेकने के बाद इसको ये निकालने के लिए बिल्कुल रेडी हो जाएगा। ये बिल्कुल टेस्टी सा हमारा ये नाश्ता बन चुका है। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें हमारे चैनल Tara Noor cooking को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके सबसे पहले। आप भी ज़रूर ट्राई करें।